ब्रेक के बाद आगे बढ़ते हैं। इस वक्त की बड़ी खबर दिल्ली एनसीआर से मौसम को लेकर प्रचंड ठंड पड़ रही है। दिल्ली में पारा 6.2 डिग्री सेल्सियस पहुंच गया है। दिल्ली एनसीआर में भारी कोहरा भी है। विजिबिलिटी का लेवल बेहद कम है, जिससे सड़कों पर ट्रैफिक की रफ्तार बेहद धीमी है। घाटी में ताजा बर्फबारी हुई है और उसका असर मैदानी इलाकों में देखने को मिल रहा है। ये तस्वीर आप देखिए, आज सुबह सुबह दिल्ली एनसीआर की तस्वीर है। लोग आज जब सुबह सोकर उठे उसके बाद अचानक बाहर उन्हें कोहरा दिखाई दिया। विजिबिलिटी का लेवल बेहद कम है। गाड़ियों के हेडलाइट ऑन करके ड्राइव करना पड़ रहा है। सलाह भी यही है, अपील भी है लोगों से कि जब सड़क पर निकले तो सावधानी के साथ आराम से ड्राइव करें, जल्दबाजी में ना निकलें। इसके साथ ही गाड़ियों की हेडलाइट ऑन कर लें, पार्किंग लाइट को ऑन कर लें। ये तस्वीर आप देखिए कितनी विजिबिलिटी कम रही है। आज सुबह सुबह यह देश की राजधानी दिल्ली की तस्वीर है। कोहरे की घनी चादर में लिपटी दिखाई दी राजधानी दिल्ली। तीन तस्वीरें, विजिबिलिटी बेहद कम है, दिल्ली एनसीआर की तस्वीर है। इसके साथ ही हम आपको बलिया की भी तस्वीर दिखा रहे हैं। वहां पर भी आज सुबह धुंध दिखाई दी है। बलिया की यह तस्वीर है। लोग अलाव का सहारा लेते दिखाई दिए ठंड की वजह से। कश्मीर में फिर से बर्फबारी शुरू हो गई है, जिससे आने वाले दिनों में मैदानी इलाकों में और ठंड बढ़ सकती है। मौसम विभाग का कहना है कि अगले 24 घंटे घाटी में बर्फबारी जारी रहेगी। हमारे सहयोगी इद्रिस लोन की एक रिपोर्ट आप देखिए।
कश्मीर में आज फिर एक बार बर्फबारी जो है शुरू हो गई है। मेट डिपार्टमेंट ने पहले ही प्रेडिक्ट किया था कि अगले 24 घंटे जो है फिर एक बार बर्फबारी जो है पूरे कश्मीर में शुरू हो जाएगी और हम देख रहे हैं श्रीनगर में बर्फबारी जो है शुरू हो गई है। हालांकि लाइट स्नोफॉल प्रेडिक्टेड है, मगर पहले से ही जो पिछले हफ्ते बर्फबारी हुई वो अभी भी जमा है और आप अपने विजुअल्स में देख रहे हैं कि वो इतनी सख्त हो गई थी क्योंकि टेम्परेचर जो है माइनस एट पॉइंट फोर डिग्री तक पहुंच गया है, जो कि 30 साल का सबसे कम टेम्परेचर है, जिसकी वजह से जो बर्फ़ गिरी थी वो अभी भी जमी हुई है और सख्त हो गई है, पिघलने का नाम नहीं ले रही है। दूसरी ओर जो ठंड है उसका प्रकोप जो है काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया था, पर अब जाकर लोगों को थोड़ी राहत मिली है क्योंकि अब बर्फ़बारी शुरू हो गई है और जब बर्फ़बारी होती है टेम्परेचर माइनस डिग्री से ज़ीरो डिग्री तक पहुंच जाता है, जिसकी वजह से लोगों को राहत मिली है। टेम्परेचर की अगर हम बात करें, सुबह सवेरे लोगों को पीने के पानी के नल जमे मिलते थे, बिजली गुल है जिसकी वजह से ठंड का प्रकोप जो है और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। वहीं मेट डिपार्टमेंट का कहना है कि अगले 48 घंटे मौसम ऐसा ही रहने वाला है। श्रीनगर और हायर रीचेस पर बर्फबारी होने वाली है। साथ ही जो लोग हायर रीचेस पर रहते हैं, रहते हैं उनको एहतियात बरतने की अपील भी की गई है। वीडियो जर्नलिस्ट मोहम्मद यूनुस के साथ इदरीस लोन, न्यूज़ नेशन, श्रीनगर।